हाय दोस्तों, स्टडी अड्डा के यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम 18 जनवरी के जो तीनों शिफ्ट हुए हैं ssc chsl के, उसमें जो GS का क्वेश्चन आया है उसके बारे में डिस्कस करेंगे और दो English के सिनोनिम्स एंटोनिम्स के भी वर्ड हैं जिनका सिनोनिम एंटोनिम्स देखेंगे। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इस हम्बल रिक्वेस्ट प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम ऐसा ही वीडियो रेगुलर बेसिस पे पर डे एक से दो वीडियो लाते रहते हैं। और सब्सक्राइब बटन के जस्ट बगल में एक बेल है, उस बेल पे अगर आप क्लिक करते हैं तो इन फ्यूचर जो भी हम अपडेट करेंगे आपको वो तुरंत मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला question, battle of Tarain. Battle of Tarain किसके किसके बीच हुआ था? पृथ्वीराज और गोरी। ठीक है, कब हुआ था? ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ था पहला, और इसमें क्या हुआ था? पृथ्वीराज की जीत हुई थी। ठीक है, और सेकंड कब हुआ था? ग्यारह सौ बानवे में, और इसमें पृथ्वीराज हार गए थे और गोरी जीत गया था। और बुक में सब जगह कहा जाता है कि तुर्क सत्ता लगभग यहीं से स्थापित कर दी गई थी। तुर्क सत्ता की शुरुआत जो है आज सेकंड तराइन युद्ध के बाद से हो गई थी। Apurvi Chandela related to which sport? ठीक है, ये देखिए ये शूटर है, सॉरी ये इंडियन शूटर है, ठीक है, इंडियन शूटर है और इनका डेट ऑफ बर्थ फोर जनवरी 1993, उन्नीस सौ तिरानवे, कहाँ पे? जयपुर में। ठीक है, और इन्होंने 2014 में जो कॉमनवेल्थ गेम हुआ था उसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विटामिन ए, देखिए विटामिन ए से रिलेटेड कोई क्वेश्चन था जो एक्चुअली याद तो नहीं है कि क्या क्वेश्चन था, तो विटामिन ए के बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। पहला तो बात यह है कि ये वसा में घुलनशील है। ठीक है, विटामिन ए जो है कहाँ घुलनशील है? ये वसा में घुलनशील है। ठीक है, सेकेंड चीज, इसका रासायनिक रेटिनॉल है। ठीक है, ये कहाँ पाया जाता है? देखिए जैव उत्पादक में देखा जाए तो ये अंडा, मछली, दूध और मक्खन में पाया जाता है। अगर ग्रीन हरी सब्जी में ध्यान दे तो ये गाजर, टमाटर और पके हुए आम में पाया जाता है। ठीक है, ये कैंसर रोधी विटामिन है।
ये कैंसर रोधी विटामिन है, ठीक है। और इसके कमी से रतौंधी एंड ऑफ्थैल्मिया रोग होता है, ऑफ्थैल्मिया रोग, ऑफ्थैल्मिया रोग होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Writer of Broken Wings book, Broken Wing book के राइटर कौन है? तो इसके राइटर हैं खलील गिब्रन। कौन है? Khalil Gibran. Next question, singer of Jag Ghoomya song Rahat Fateh Ali Khan, ठीक है। Spider belong to which class? तो स्पाइडर हमारा जो है आर्केनिड क्लास से बिलोंग करता है, ठीक है। How many time Kangana Ranaut got national award? देखिए कंगना रनावत तीन बार नेशनल अवार्ड पाई है। पहला तो, अ, उन्हें जो है, पहला तो नहीं आता, सेकंड जो उन्हें फैशन के लिए मिला था 2010 में, और जो थर्ड मिला है वो क्वीन 2015 में मिला है, ठीक है। Name of the first satellite, first satellite का नाम क्या है? तो Sputnik, first satellite name Sputnik, ठीक है। और भारत के फर्स्ट सैटेलाइट का क्या नाम है? आर्य, आर्यभट्ट, ठीक है। भारत के फर्स्ट सैटेलाइट का नाम आर्यभट्ट है। और ये कहाँ से छोड़ा गया था? ये जो है ऐसा सोवियत यूनियन से छोड़ा गया था, जो अभी रूस है। सेकेंड वर्ल्ड वार कब हुआ था? सेकेंड वर्ल्ड वार आपका जो हुआ था एक सितंबर, सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक, ठीक है। सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस से सितंबर 1945 तक। Sakshi Malik date of birth, देखिए अभी तक महात्मा गांधी या महापुरुषों को पूछता था, जो मतलब अब नहीं रहे हमारे बीच में, उन महापुरुषों के बारे में पूछता था, अब लेटेस्ट पूछने लगा है। साक्षी मलिक का डेट ऑफ बर्थ, तो इनका जन्म जो है 3 सितंबर उन्नीस सौ बानवे को हुआ था और इनके पेरेंट्स हैं सुदेश मलिक और सुखबीर मलिक, सुदेश मलिक एंड सुखबीर मलिक, ठीक है। अब जब साक्षी मलिक की बात करें तो हम पीवी सिंधु का भी देख लेते हैं, क्या पता क्वेश्चन आ जाए। 5 जून उन्नीस सौ पंचानवे, कहाँ पे? हैदराबाद में।
इनके पेरेंट्स का नाम है पीबी रमना और पी विजया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन। गांधी जी से रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर रह रहा है हर पेपर में, तो आप गांधी जी के बारे में अच्छे से पढ़ के जाइए। हमने 15 तारीख का, 16 तारीख और 17 तारीख का review किया है। गांधी जी से रिलेटेड हर शिफ्ट में कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर रहा है। सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है। देखिए क्या हुआ था, गांधी गांधी जी जब लाहौर अधिवेशन समाप्त हुआ, लाहौर अधिवेशन समाप्त हुआ तो अपने पत्रकारिता यंग इंडिया के माध्यम से सरकार के बीच एक ग्यारह सूत्री मांग रखी, ठीक है। और उन्होंने कहा कि अगर ये मांग वो पूरी नहीं करेंगे तो वो जो है सिविल ओबीडियंस मूवमेंट छेड़ देंगे, सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है। 31 जनवरी 1930 तक का टाइम दिया था, ठीक है, और बोला था कि 14 फेब 1930 से हम आंदोलन शुरू कर देंगे, ठीक है। लेकिन कुछ रुकावटों कारण से ये आंदोलन 12 मार्च 1930 से शुरुआत हुई थी इसकी, ठीक है। और उस समय जो सबसे सही तरीका था इस आंदोलन को शुरुआत करने का, नमक, नमक को लेके उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू किया था, ठीक है। Next question, R A W full form research analysis wing, ठीक है, research analysis wing. Alexander birth year, Alexander का जन्म कब हुआ था? देखिए अलेक्जेंडर का जन्म जो है आपका जुलाई 356 बीसी, कहाँ पे हुआ था? मेसेडोनिया में, ठीक है। और इसकी मृत्यु जो है जून 323 बीसी बेबीलोन इराक में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्लोरोप्रीन, नेप्रीन, आइसोप्रीन आर रबर रिलेटेड. ये कुछ क्वेश्चन था कि क्लोरोप्रीन, नियोप्रीन, आइसोप्रीन मतलब किस रबर के पार्ट है या किससे रिलेटेड है, तो आप ये क्वेश्चन गूगल पे सर्च कर लीजिएगा। वैसे जहां तक मुझे लगता है इसका आंसर होगा सिंथेटिक रबर है, ठीक है। ये जो है क्या है, सिंथेटिक रबर।
Akbar belong to which dynasty? ठीक है, अकबर किस डायनेस्टी से बिलोंग करता है? तो अकबर जो है हमारे मुगल वंश से बिलोंग करते थे। मुगल वंश 1526 से अठारह ठीक है, के बीच में भारत में मुगल वंश थे, ठीक है। अकबर का जन्म जो है 15 अक्टूबर 1542 में हुआ था, कहाँ पे? अमरकोट में। इनकी माँ का नाम जो है हमीदा बानो था और पिता हुमायूं की मृत्यु के बाद इनकी देखरेख बैरम खान ने किया था। तो इनके संरक्षक जो थे वो कौन थे? बैरम खान, ठीक है। और इन्होंने फतेहपुर बसाया था, फतेहपुर सीकरी नगर बसाया था, ठीक है। और उस नगर के स्टार्टिंग में एक दरवाजा लगाया था, बुलंद दरवाजा के नाम से, जो फेमस है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऑथर ऑफ अरेबियन नाइट्स, ठीक है। दोस्तों इसका आंसर आपको ऑप्शन के हिसाब से देना पड़ेगा क्योंकि करीब 100 से 150 के आसपास अरेबियन नाइट्स की बुक है, ठीक है। एक ये नॉवेल नहीं है, ये पार्ट पार्ट में है। वैसे जो ओल्डेस्ट हैं वो हैं Richard Francis Burton, Richard Francis Burton, ठीक है। Scientific name of carrot and union onion, ठीक है। गाजर और प्याज का साइंटिफिक नेम पूछा है, तो देखिए गाजर का साइंटिफिक नेम डॉकस कोराटा सबसे बहुत ही टेढ़ा नाम है, इसको आप पढ़ लीजिए, ठीक है। और प्याज का जो है साइंटिफिक नेम होगा अल, अलियम सेपा, ठीक है। कैपिटल ऑफ पुर्तगाल, पुर्तगाल का कैपिटल कौन सा है? लिस्बन, ठीक है। रॉकेट इन्वेंटर, रॉकेट की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट हैचिंग्स गोदार्ड ने रॉकेट की खोज की थी, Robert Hutchings Goddard. First Indian to score triple hundred in test कौन है? वीरेंद्र सहवाग। वीरेंद्र सहवाग सभी लोग जानते होंगे। Who is the singer in the film of Sultan? देखिए ये जग घूमिया सॉन्ग का ही क्वेश्चन है, ठीक है। ये दो बार आ गया है तारक, तो इसका आंसर क्या होगा? राहत फतेह अली खान। जग घूमिया सॉन्ग किसने गाया था सुल्तान मूवी में, ठीक है। ये क्वेश्चन गलत है, क्वेश्चन था जग घूमिया सॉन्ग किसने गाया था सुल्तान मूवी में। Madrid the capital of which country? Madrid the capital of Spain, ठीक है। बीबी का मकबरा, देखिए ये क्वेश्चन जो था अभी हमने कल के परसों के review में औरंगजेब से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, उसमें मैंने बताया था कि बीबी का मकबरा कौन बनाया है, औरंगजेब ने बनवाया है। और आज देखिए कि सेम क्वेश्चन आ भी गया है, तो इसका आंसर क्या होगा? Aurangzeb. Next question, highest airport, highest airport in the world जो है Bangda airport in eastern Tibet, चीन में है, ठीक है।
चाइना में है। अगर बात करता है इंडिया की तो वो लेह में है। कौन? Kushok Bakula Rinpoche airport Leh India में है, ठीक है। अगर केवल इंडिया की बात करता है तो लॉन्गेस्ट इंटरनेशनल बाउंड्री जो है यूएसए और कनाडा के बीच में, Canada and unit United State border के बीच में। अगर इंडिया की बात करता है तो भारत और बांग्लादेश की जो है लॉन्गेस्ट इंटरनेशनल बॉर्डर है, ठीक है, बांग्लादेश। एक टीबी में कितने जीबी होते हैं? एक हजार जीबी। ज्ञानपीठ विनर, ज्ञानपीठ विनर कौन है? शंखा घोष, ये बंग, बंगाल के हैं शंखा घोष, ठीक है। रेड कलर आप कैरेट, गाजर का जो रेड कलर होता है किसकी वजह से होता है? तो देखिए जो ऑरेंज कलर होता है वो जो है high amount of alpha and beta carotene की वजह से होता है। येलो कलर जो होता है ल्यूटिन गाजर के अंदर होता है, हल्का हल्का येलो कलर होता है ना, वो ल्यूटिन की वजह से होता है। और red colour of carrot is due to lycopene, ठीक है, लाइसोपिन की वजह से रेड कलर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये दो क्वेश्चन English का था। स्ट्राइक, ये तो सबको पता होगा, सीधा वार करना, सीधी रेखा में तेजी से जाना क्या कहलाता है? स्ट्राइक। इसके सिनोनिम क्या होंगे? बैंड, बार एंड स्ट्राइप, ठीक है, एंड विगोर, ठीक है। इसको English, ये देखिए ये अमेरिकन है और शायद ब्रिटिश ये है विगोर। इसका मतलब क्या होता है? ये नाउन है और ये जोश, इसका हिंदी मीनिंग है जोश, ठीक है। इसका सिनोनिम्स होगा बीन्स, बाउंस एंड ब्रियो, ठीक है। एंटोनिम्स होगा इसका लेथार्जी, लेथार्जी मीन्स आलसी, ठीक है, एंड स्लेगेंस। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और हमारे वीडियो पे लाइक जरूर करें। थैंक यू दोस्तों।